So hello friends, WhatsApp chat delete message को आप कैसे देखोगे बिना किसी एप्लीकेशन के। तो फ्रेंड, इस वीडियो में मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगी कि आप बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को डाउनलोड किए आप अपने डिलीट मैसेज को देख सकते हो WhatsApp के। तो फ्रेंड, यहाँ पे आप देख सकते हो एक मैसेज है, जिसने भी किया है वो डिलीट कर दिया है, मैसेज करके डिलीट कर दिया है। तो फ्रेंड्स, इस मैसेज को कैसे चेक करना है पूरा प्रोसेस आप ध्यान से देखिए। और फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरा हर एक YouTube video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल प्रोसेस है। सबसे पहले फ्रेंड्स, यहाँ पे आप मैसेज को देख सकते हो जो कि सुबह 7 बजे का मैसेज है, यहाँ पे डिलीट हो चुका है। इसको हम नहीं देखे हैं तो कैसे देखेंगे? इसके लिए फ्रेंड्स सिंपल है, आपको अपने सेटिंग को ओपन कर लेना है और इस तरह से आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा। और फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन ढूंढ लेना है, नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार। तो फ्रेंड, सेटिंग सब मोबाइल में सेम होता है, बस ऑप्शन ऊपर नीचे हो सकता है। आपको यहाँ पे ढूंढ लेना है नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार और आपको नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार वाले ऑप्शन में ही क्लिक करना है। और फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है मैनेज नोटिफिकेशन। तो आपको मैनेज नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे तो इस तरह से ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आपको मोर वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। मोर वाले ऑप्शन में क्लिक करने के बाद फ्रेंड, यहाँ पे आप देख सकते हो नोटिफिकेशन हिस्ट्री, इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे फ्रेंड, तो आप यहाँ पे देख सकते हो डिलीट मैसेज यहाँ पे शो हो रहा है। जो भी मैसेज उसने किया था और डिलीट कर दिया था, तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हो 7 बजे का मैसेज यहाँ पे शो हो रहा है। तो सिर्फ WhatsApp ही नहीं, आप यहाँ पे वो सारा नोटिफिकेशन देख सकते हो जो भी आपके मोबाइल में आया है या फिर डिलीट हो गया है, आप नहीं देख पा रहे हो। तो आपको यहाँ पे इस ऑप्शन को इनेबल करना है तो ही आप देख सकते हो। अगर आपका ये ऑप्शन इनेबल नहीं है तो आप नहीं देख सकते हो। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इस ऑप्शन को इनेबल करके रखना है। जैसे मैं इसे डिसेबल कर देती हूँ तो ये अदर्स नहीं दिखाएगा, आज का करंट वाला दिखाएगा। आप देख रहे हो ये स्क्रॉल कर रहे हैं तो नहीं हो रहा है, सिर्फ आज करंट में जो भी हुआ है वही आपको दिखाएगा इस तरह से। तो आपको क्या करना है, इस नोटिफिकेशन हिस्ट्री को इनेबल करके रखना है। जैसे आप इनेबल कर दोगे तो इसके बाद आपको जो भी मैसेज आएगा और डिलीट हो जाएगा, बाई चांस आप नहीं देख सकते हो, तो आप यहाँ पे आकर के देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, I hope आपको ये ट्रिक अच्छा लगा है या फिर वीडियो समझ में आई है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं आपके साथ ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।